Hello everyone, this is the third lecture on atmospheric pollution of class ninth chemistry और आज के इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक और वो टॉपिक है Global warming. तो जैसे कि आपको पता है, अगर आप न्यूज़ देखते हो तो आप रेगुलर बेसिस पे पिछले दो तीन महीनों से Global warming से रिलेटेड न्यूज़ बहुत ज़्यादा देख रहे होंगे कि सारी कंट्रीज़ Global warming के इशू से बहुत ज़्यादा कंसर्न है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक चीज़ है हमारे लिए। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि हम तीन टॉपिक्स पे, यानी कि एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन से होने वाले तीन प्रॉब्लम्स पे बहुत ज़्यादा डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले पिछले क्लास में हमने डिस्कस किया था एसिड रेन, आज हम Global warming डिस्कस करने वाले हैं, जो कि पूरी दुनिया के लिए सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ आज की डेट में बनी हुई है। तो इसकी आप जो सीरियसनेस है उसका अंदाज़ा इसी बात से लगा सकते हो कि पिछले दो तीन महीने से शायद आप काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ देख रहे होंगे Global warming से रिलेटेड, और सारी कंट्रीज़ इस पे वर्क करना शुरू कर चुकी हैं। तो Global warming होती क्या चीज़ है और इसके इम्पैक्ट्स क्या होते हैं, कैसे ये होती है और कैसे हम इससे बच सकते हैं, उसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले Global warming क्या है? तो global warming is basically increase in temperature, और you can say increase in average temperature of earth, average temperature of earth due to किसकी वजह से? Due to green house effect और due to the presence of green house gases. तो Green House effect को समझना पड़ेगा। तो बेसिकली आप देख क्या रहे हो कि जैसे कि आपने नोटिस भी किया होगा कि पिछले कुछ सालों से, वैसे बहुत ज़्यादा सालों से क्या हो रहा है कि जो टेम्परेचर है, गर्मियों में आप देखते हो बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। तो पिछले कुछ सालों से जो एवरेज टेम्परेचर है अर्थ का वो लगातार बढ़ते जा रहा है, बहुत स्लोली बढ़ रहा है, लेकिन पूरी दुनिया में जो गर्मी है वो ज़्यादा हो रही है। तो जो इंक्रीज होता है in average temperature of earth due to किसकी वजह से? Green House effect या presence of green house gases, इसी को हम कहते हैं Global warming. अब आप कहोगे कि ये Global warming ठीक है, हम नोटिस भी कर रहे हैं कि पिछले कुछ सालों से टेम्परेचर तो बढ़ते जा रहा है, लेकिन ये Green house gases या ये Green House effect होता क्या है, हम उस पर भी अभी आते हैं। तो पहले आपको सबसे पहले यही समझना है कि Global warming, जैसे नाम ही है ग्लोबल, ग्लोबल का मतलब क्या हुआ? पूरी दुनिया का, और वार्मिंग का मतलब गर्म होना। तो पूरी दुनिया पिछले कुछ सालों से टेम्परेचर ज़्यादा फील कर रही है, यानी कि गर्मियों में आप देख रहे हो कि ज़्यादा गर्मी फील होती है। ऑब्वियसली सर्दियों में भी ज़्यादा गर्मी होती है एज कंपेयर टू अगर आप पहले से कंपेयर करोगे, लेकिन क्या हो रहा है सर्दियों में हमको पता नहीं चलता, लेकिन आप गर्मियों में इसका अंदाज़ा लगा सकते हो। तो Global warming आप समझ गए होंगे, टेम्परेचर जो है वो अर्थ का लगातार धीरे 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 बढ़ता जा रहा है। अब Green House effect क्या है। Green House effect क्या है कि कुछ गैसेस होती हैं, दोनों को हम एक साथ समझ लेते हैं, Green house gases और Green House effect को। तो Green house gases क्या होती हैं? Green house gases कुछ गैसेस होती हैं। अब कुछ गैसेस कौन-कौन सी, वैसे काफी गैसेस हैं, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट गैसेस, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो गैस है इसमें वो है कार्बन डाइऑक्साइड। उसके अलावा अगर हम Green House effect या फिर Global warming के लिए रिस्पॉन्सिबल किसी गैस को ठहराते हैं तो आधे से ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी कार्बन डाइऑक्साइड की है, मोर देन 55% ये कार्बन डाइऑक्साइड है। Then इसके अलावा आता है मीथेन, इसका लगभग 25%, 1/4 शेयर इसमें आता है, तो 75% रिस्पॉन्सिबिलिटी केवल इन दो गैसेस की है। उसके अलावा और भी हैं जैसे ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, ध्यान रखना और कौन से ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, ओके, जैसे नाइट्रस ऑक्साइड N2, यानी कि तो कुछ ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन भी इसमें काउंट होते हैं। उसके अलावा CFCs यानी कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स का एक बहुत ज़्यादा खतरनाक इंपैक्ट होता है, लेकिन Global warming में भी थोड़ा बहुत इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, Global warming के लिए भी थोड़ा बहुत रिस्पॉन्सिबल है। उसके अलावा और कौन सी गैसेज हैं, क्या और भी गैसेज हैं? जी हाँ, और भी गैसेज हैं, जैसे वाटर वेपर, तो वाटर वेपर भी इसके लिए थोड़ा बहुत कुछ हद तक रिस्पॉन्सिबल है। तो ये Green house gases होती क्या है? ये कुछ गैसेज हैं जिनको हम Green house gases कहते हैं, और इनको हम Green house gases क्यों कहते हैं तो वो भी समझते हैं कि आपको पता है कि दिन के टाइम पे, दिन के टाइम पे क्या होता है कि सनलाइट पड़ती है अर्थ पे। अब सनलाइट है तो उसके साथ हीट वेव्स आती हैं, वो हमको हीट प्रोवाइड करती है, उसकी वजह से हमको गर्मी होती है। तो आजकल सर्दियों के टाइम पे आपको काफ़ी ज़्यादा फील हो रहा होगा कि सनलाइट काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है हमारे लिए, गर्मी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन रात के टाइम पे तो सनलाइट आपको मिलती नहीं है। तो क्या होता है कि सन जो हमारी अर्थ है जितनी भी हीट एब्जॉर्ब करती है, ये हीट रात के टाइम पे ऑब्वियसली कहाँ चली जाएगी, आपके एटमॉस्फेयर से बाहर निकल जाएगी। तो रात के टाइम पे क्या होती है, अर्थ कूल हो जाती है, ठंडी हो जाती है। और यहीं पे रोल आता है इन Green house gases का। ये क्या करते हैं कि जो अर्थ जो है दिन के टाइम पे हीट एब्जॉर्ब करती है फ्रॉम द सनलाइट, रात के टाइम पे यही हीट, ये गैसेस जो है हमारे एटमॉस्फेयर में, स्पेशली मोस्ट इंपॉर्टेंट गैस जो है इनमें कार्बन डाइऑक्साइड जो है, ये एब्जॉर्ब कर लेती हैं और ये इसको स्पेस में जाने से रोकते हैं। क्योंकि अगर ये पूरी की पूरी हीट रात को चली गई अर्थ से बाहर, बहुत ज़्यादा हीट अगर अर्थ ने लूज कर ली तो पूरी अर्थ जो है वो रात के टाइम पे फ्रीज हो जाएगी। और अगर ये फ्रीज हो जाएगी कि रात के टाइम पे जो सर्वाइव करना है इंसानों के लिए या बाकी के जानवर के लिए, प्लांट्स के लिए, वो ऑलमोस्ट क्लोज टू इम्पॉसिबल हो जाएगा। तो एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो Green house gases है ये हमको रात को ठंड से मरने से बचाती हैं, ज़्यादा ठंड होने से बचाती हैं, ज़्यादा कूल होने से बचाती हैं अर्थ को। तो रात के टाइम पे क्या करती हैं कि जो हमारे एटमॉस्फेयर में क्योंकि ये गैसेस है तो ये क्या करती हैं, उस हीट को एब्जॉर्ब कर लेती हैं और ये हीट हमारे एटमॉस्फेयर में ही रहती है। तो ये they provide a blanketing effect. तो ब्लैंकेट जैसा होता है, ब्लैंकेट क्या करता है, तो ब्लैंकेटिंग इफेक्ट में क्या होता है कि ब्लैंकेट क्या करता है कि हमको, अ, अगर आप ब्लैंकेट लेते हो तो हीट को बाहर निकलने से रोकता है, तो हीट हमारे आसपास ही रहती है, तो उसकी वजह से गर्मी बनी रहती है। तो ये ब्लैंकेटिंग इफेक्ट एक प्रोवाइड करते हैं हमको, अर्थ को कूल होने से बचाते हैं रात के टाइम पे। तो आप कहोगे तो बहुत अच्छी बात है, ये तो बहुत अच्छी गैसेस हो गई। हाँ, एक तरीके से इनका रोल काफी इंपॉर्टेंट है अर्थ में जो प्लांट्स और एनिमल्स हैं उनके सर्वाइवल के लिए। लेकिन ऑब्वियसली एक्सेस किसी भी चीज की ठीक नहीं होती है, और उसी तरीके से ये गैसेस भी जब एक्सेस में हो जाएंगी तो क्या होगा, सनलाइट पड़ेगी अर्थ पे, ये हीट को एब्जॉर्ब करेंगे, एमिट नहीं होने देंगे, अर्थ से बाहर नहीं निकलने देंगे। तो उसकी वजह से क्या होगा, सनलाइट तो कंटिन्यूअसली पड़ती रहेगी और ये एब्जॉर्ब करते रहेंगे, और जितनी ज्यादा ये गैसेस होंगी उतनी ज्यादा हीट को एब्जॉर्ब करेंगे, और अगर ये हीट को ज़्यादा एब्जॉर्ब करते जाएंगे तो हमारे जो एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर है वो धीरे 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 बढ़ता रहेगा, और इसी को हम कहते हैं green house effect. So what is green house effect? Green house effect is the increase in temperature of surroundings due to absorption of heat by the greenhouse gases present in atmosphere. तो ये Green House effect जो आप यूज करते हो पॉली हाउसेज में भी यूज करते हो, तो देखो ये यूजफुल बहुत ज्यादा है, पॉली हाउसेज में भी आप यही Green House effect यूज करते हो। तो ये क्या करते हैं, Green House effect में क्या होता है कि ये गैसेस जो है हीट को एब्जॉर्ब कर लेती हैं और रात को जो आपका एनवायरमेंट है, सराउंडिंग्स है, उसको ठंडा होने से बचाते हैं। लेकिन अगेन मैंने क्या कहा कि बहुत ज्यादा एक्सेस अगर किसी चीज की होती है तो बहुत अच्छी भी नहीं होती है। तो अगर Green house gases हमारे एटमॉस्फेयर में बहुत ज्यादा हो गई तो ये क्या करेंगे, ये अर्थ को ज्यादा हीट करना शुरू कर देंगे, क्योंकि हीट जो है कंटिन्यूअसली हमारे अर्थ पे पड़े जा रही है, लेकिन जो लूज कर रही है हमारी अर्थ हीट वो नहीं कर रही है, तो इसकी वजह से अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। This is known as green house effect. इसको हम कहते हैं Green House effect. तो green house effect is just a blanketing effect which is produced due to absorption of heat by the greenhouse gases. तो I hope कि आपको ये चीज समझ में आ गई होगी कि ये Green house gases कौन सी है और ये किस तरीके से हमारे लिए हेल्पफुल है, लेकिन एक्सेस में ये हमारे लिए हार्मफुल हो सकती हैं, क्योंकि ये जो Green House effect है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट तो है, ये Green House effect बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर Green House effect नहीं होगा तो रात को अर्थ जो है उतनी कूल हो जाएगी, फ्रीज हो जाएगी, और अगर अर्थ फ्रीज हो गई रात को तो बहुत ज्यादा एनिमल्स और प्लांट्स जो है वो सर्वाइव भी नहीं कर पाएंगे, हमारा सर्वाइवल मुश्किल हो जाएगा। तो एक तरीके से हेल्पफुल तो है, लेकिन अगर ये बहुत ज्यादा एक्सेस में है तो ये कंटिन्यूअसली हमारे अर्थ को क्या किए जा रहे हैं, वार्म किए जा रहे हैं, हीट किए जा रहे हैं, और उसकी वजह से अर्थ का टेम्परेचर बढ़ते जा रहा है। This is called green house effect. अब आप कहोगे Green House effect और Global warming में अंतर क्या है? तो green house effect actually green house की इफेक्ट की वजह से ही जो Global warming है वो होती है। Green House effect आप किसी लोकेलिटी की बात कर सकते हो कि यहाँ पे Green House effect है, किसी छोटे रीजन की बात कर सकते हो, बट ये Green House effect अगर पूरे वर्ल्ड में होता है, पूरे अराउंड द वर्ल्ड होता है, तो उसको हम कहते हैं Global warming. तो यही चीज आपको पूरी दुनिया में देखने को मिल रही है, दैट इज Global warming. तो पूरी दुनिया का एवरेज टेम्परेचर जो है वो धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है और यही आपका Global warming है। तो I hope कि आपको पहले Global warming समझ में आ गया होगा और उसके रीजन समझ में आ गए होंगे कि Global warming हो क्यों रही है इन गैसेस की वजह से, क्योंकि इन गैसेस की खास आदत होती है, खास बात क्या होती है कि ये हीट को एंट्रैप कर लेते हैं, ये हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, और अगर हीट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं तो हीट हमारी अर्थ से बाहर नहीं निकल पाती है, और अगर ये हीट बाहर नहीं निकल पाएगी तो उससे क्या होगा, उससे जो हमारी अर्थ है वो धीरे धीरे गर्म होती जाएगी, इसका टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ता जाएगा और पूरी अर्थ का टेम्परेचर जो बढ़ता जाएगा दैट इज Global warming. तो आई होप कि इतना तो आपको समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं इम्पैक्ट्स की। चलो ठीक है, हमने तो ये समझ लिया कि Global warming नाम की कोई चीज़ होती है, लेकिन इसके इम्पैक्ट्स क्या होते हैं। आपको एक एग्जाम्पल दे देता हूँ। आपने प्लैनेट्स का नाम सुना होगा, तो अर्थ के जो सबसे क्लोज प्लैनेट है आपको पता होगा दैट इज मर्क्यूरी, करेक्ट। और उसके बाद आता है नाम वीनस का, करेक्ट। लेकिन अगर मैं आपको पूछूं जो सॉरी अर्थ के नहीं सन के, सन का जो सबसे क्लोजेस्ट प्लैनेट है दैट इज मर्क्यूरी, और मर्क्यूरी के बाद वीनस और उसके बाद हमारी अर्थ का नंबर आता है। लेकिन अगर मैं आपको पूछूं कि सबसे ज्यादा हॉट प्लैनेट कौन है, which is the hottest planet, तो वो मर्क्यूरी नहीं है, जबकि मर्क्यूरी क्या है, सन के सबसे ज्यादा क्लोज है, but it is not the hottest planet. Hottest planet is Venus. अब आप कहोगे क्यों, यहां पे यही चीज होता है, यहां पे क्योंकि जो एटमॉस्फेयर है वीनस का, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का बहुत ज्यादा एक्सेस है, बहुत ही ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड है, और ये यही काम करती है जो ये अब अर्थ पर करना शुरू कर चुकी है। ये क्या करती है, हीट तो एब्जॉर्ब कर लेती है लेकिन एटमॉस्फेयर की हीट को बाहर नहीं निकलने देती है, तो उसकी वजह से जो हाईएस्ट टेम्परेचर है, एवरेज टेम्परेचर किसका है, वीनस का है। This is the hottest planet. तो ये आप इस बात का अंदाजा लगा सकते हो कि इसका कितना खतरनाक रोल है, और वहां पे बहुत ज्यादा hundreds of degree Celsius temperature है वीनस में, just because of the presence of carbon dioxide. उसके एटमॉस्फेयर में बहुत ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड है। तो आई होप ये समझ में आ गया होगा आपको। तो हमारे अगर एटमॉस्फेयर की बात करें तो हमारे एटमॉस्फेयर में जो कार्बन डाइऑक्साइड है दैट इज अराउंड 0.03 टू 0.04% के आसपास है। सोचिए इतना कम कार्बन डाइऑक्साइड होने के बाद भी ये इतना ज़्यादा रोल प्ले कर रहा है। अगर एक परसेंट भी कार्बन डाइऑक्साइड हो जाता है हमारे एटमॉस्फेयर में तो आप सोचिए कि कितना ज़्यादा हमारे अर्थ का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। ऑब्वियसली अर्थ उस टाइम पे रहने लायक नहीं रहेगी। तो जस्ट इतना कंपोजिशन कार्बन डाइऑक्साइड का है और उसकी वजह से ही इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हमको होने लग गई हैं। तो आप समझ पा रहे होंगे कि कितना ज़्यादा खतरनाक ये कार्बन डाइऑक्साइड हो सकती है अगर ये हमारे एटमॉस्फेयर में एक्सेस में है। Global warming के लिए कितनी रिस्पॉन्सिबल ये हो सकती है। तो इंपैक्ट समझते हैं। तो सबसे पहला इंपैक्ट तो आप देख ही जा, देखे ही जा रहे हो कि जो समर्स हैं डे बाय डे क्या होते जा रहे हैं, हमारे हॉटर होते जा रहे हैं, गर्म होते जा रहे हैं। और इसकी वजह से क्या हो रहा है, जो हमको इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है, क्योंकि भाई गर्मी होती है तो हमको एसी चलाना पड़ता है, हमको फैन चलाने पड़ते हैं, और फैंस एसी चलाने पड़ते हैं तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन ज़्यादा होता है। तो एक तो प्रॉब्लम ये हो ही रही है। उसके अलावा जो रेनफॉल हो रहा है, rainfall that is uncontrollable, uncontrollable rainfall, rainfall जो हो रहा है वो अनकंट्रोलेबल है, यानी कि कंट्रोल्ड वे में नहीं हो रहा है। तो आप देख ही जा रहे हो कि हर साल जो इंसिडेंट्स हैं फ्लड की वो बहुत ज़्यादा आपको देखने को मिल मिल रही है all around the world. China में आपने इस साल आपने देखा कि बहुत ज़्यादा खतरनाक फ्लड आया, और जो हमारा इंडिया है, इंडिया में उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पे तो आप डे बाय डे न्यूज़ सुनते ही रहते हो। ड्यूरिंग द रेन, जो रेनी सीजन होता है उस समय रेनफॉल की वजह से जो अनकंट्रोलेबल रेनफॉल होता है, जो कि अनकंट्रोल्ड होता है, कंट्रोल्ड वे में नहीं होता है, तो जो रेनफॉल है वो बहुत एक्सेस में हो रहा है ड्यूरिंग द रेनी सीजन. ये किसकी वजह से हो रहा है? Global warming की वजह से हो रहा है। अच्छा, एक और प्रॉब्लम Global warming की वजह से आ रहा है, that is the shifting of the season. जो सीजन्स हो रहे हैं वो धीरे धीरे शिफ्ट होते जा रहे हैं। आपने देखा होगा कि अगर विंटर्स की हम बात करें तो पहले दिसंबर और जनवरी के टाइम पे बहुत ज़्यादा कोल्ड होता था, बहुत ज़्यादा ठंडा लगता था और फेब से आपका नॉर्मल मौसम आपको देखने को मिलता था। लेकिन अब आप देख रहे हो कि जो फेब्रुअरी है, फेब्रुअरी के टाइम पे बहुत ज़्यादा ठंडा फिर से अगेन होते ही जा रहा है, जो कि शिफ्ट होते जा रहा है धीरे धीरे। तो वो आप, मैं यहाँ पे <clears throat> आपके बारे में, आपके जो सीजन्स के बारे में बात कर रहा हूँ। तो अब जो ये कोल्ड है वो ठंडे का सीज़न है या मीन्स सर्दियों का सीज़न है या फिर विंटर्स का या फिर गर्मियों का सीज़न है। और दूसरी चीज़, विंटर्स शॉर्ट होते जा रहे हैं। हमारे विंटर्स आपको आपने देखा होगा कि जहाँ पे भी आप लोग रहते हो, पहले विंटर्स का जो टाइम होता था थोड़ा ज़्यादा होता था, विंटर्स शॉर्ट होते जा रहे हैं, तो सीजन्स पे इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ रहा है। अच्छा, अब एक और चीज़ है कि जो आइस कैप्स हैं, क्योंकि भाई Global warming जो की वजह से जो अर्थ का टेम्परेचर है वो बढ़ता जा रहा है, तो उसकी वजह से एक और प्रॉब्लम आएगी, that is melting of ice caps. तो आइस कैप्स जो है वो धीरे धीरे मेल्ट होते जा रहे हैं। आइस कैप्स जो आपके पोल्स पे हैं, तो आइस कैप्स अगर मेल्ट होते जाएंगे तो मेल्ट होके कहाँ आएंगे? आपके सीज, ओशंस में। और अगर वो मेल्ट होते जाएंगे तो उनमें इतना वाटर है कि वो क्या किए जा रहे हैं, वो जो वाटर लेवल है आपके सीज और ओशंस का, उसको धीरे धीरे बढ़ाते जाएंगे। और जो लो लेवल के जो सिटीज़ होंगी या प्लेसेस जो भी होंगे, कंट्रीज़, कुछ कंट्रीज़ हैं जो लो लेवल में रहते हैं, सी जो आ, सी से हाइट होती है उनकी वो बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, तो वो सबमर्ज हो सकते हैं बहुत जल्दी कंप्लीटली वाटर में। तो कुछ कंट्रीज़, बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जो कि सबमर्ज होना ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी हैं और धीरे धीरे शायद कुछ टाइम के बाद वो देखने को भी ना मिले। तो एक प्रॉब्लम ये भी आती है कि आइस कैप मेल्ट्स होते हैं, उसकी वजह से सी लेवल बढ़ता जाता है। अब सी लेवल बढ़ेगा तो सी लेवल बढ़ने की वजह से जो उसके आसपास के एरियाज होंगे, जो लो लेवल पे जो एरियाज होंगे, वो क्या हो जाएंगे, कंप्लीटली वाटर में सबमर्ज हो जाएंगे। तो वहाँ पे जो लोग रहते हैं, प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, इवन पीपल, उनके लिए उस जगह को छोड़ के उनको जाना पड़ेगा, और उस जगह से छोड़ के जाना पड़ेगा, उस जगह को छोड़ के जाना पड़ेगा, तो वहाँ की जो पूरी बायोडाइवर्सिटी है वो ख़राब हो जाती है। तो एक प्रॉब्लम उसकी वजह से ये भी आती है। अब प्रॉब्लम इतनी सी नहीं है, सी लेवल बढ़ने की वजह से जो आपके टाइड्स हैं, जो सुनामीज़ वगैरह जो हैं, जो साइक्लोन्स वगैरह जो हैं, वो भी धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा आपको साइक्लोन, सुनामीज़ वगैरह देखने को मिलेंगी इसकी वजह से, करेक्ट। तो ये मेल्टिंग ऑफ आइस कैप्स इतना खतरनाक हमारे लिए हो सकता है। तो इतनी सारी प्रॉब्लम्स आपको हो रही हैं किसकी वजह से, जस्ट Global warming की वजह से। तो आप देख रहे हो कि ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है हमारे लिए, और पूरी दुनिया पे इसका असर आपको देखने को मिल रहा होगा कि जो नेचुरल डिजास्टर्स हो रहे हैं वो डे बाय डे, चाहे हम फ्लड्स की बात करें, चाहे जो आपके तूफान आते हैं सी में, ओशंस में, वो बहुत फ्रीक्वेंट होते जा रहे हैं, रेगुलर होते जा रहे हैं। आपने देखा होगा इंडिया में भी वेस्ट बंगाल, गुजरात या फिर जो साउथ के रीजन्स हैं वहाँ पे काफ़ी आपको ये सारी इंसिडेंट्स देखने को मिलती हैं। तो ये किसकी वजह से हो रहा है? ये सब Global warming की वजह से हो रहा है। तो आप समझ सकते हो कि Global warming हमारे लिए कितनी खतरनाक चीज़ है। अब हम प्रोटेक्शन फ्रॉम Global warming की बात करते हैं कि Global warming से हम बच कैसे सकते हैं, मीन्स इस टेम्परेचर को कैसे बढ़ने से रोक सकते हैं। देखिए, अगर हमको इस टेम्परेचर को बढ़ने से रोकना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा शायद बहुत सारे लोगों का मानना है कि इसके लिए अभी बहुत लेट हो चुका है, शायद हम इस टेम्परेचर Global warming को बढ़ने से ना रोक पाएँ, लेकिन अगर हम इसको बढ़ने से रोकना चाह रहे हैं, रो, रोकना चाहते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमको हर तरीके से कोशिश करनी पड़ेगी। तो तीन अलग अलग लेवल्स पे आपको कोशिश करनी पड़ेगी। पहला है आपका टेक्नोलॉजिकल मेजर्स, टेक्नोलॉजिकल मेजर्स लेने पड़ेंगे। उसके अलावा पॉलिसी मेजर्स, पॉलिसी मेजर्स भी आपको लेने पड़ेंगे, और तीसरा सोशल मेजर्स भी हमको लेने पड़ेंगे। तो समझते हैं टेक्नोलॉजिकल, पॉलिसी और सोशल मेजर्स पे। तो टेक्नोलॉजी अगर हम इम्प्रूव करें, टेक्नोलॉजी को अगर हम सही करें हमारी, ताकि जो ये हार्मफुल गैसेज है, अब आपको इनका सोर्स पता है। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से निकलता है? फॉसिल फ्यूल से, यानी कि पेट्रोल, डीजल, जो भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं, कोल हो गया, इसको हम बर्न करते हैं। अब देखिए यहाँ पे ना एक खतरनाक साइकिल प्रोड्यूस होने होने शुरू हो जाता है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ से प्रोड्यूस होता है? जो कि आपकी इंडस्ट्रीज हैं, स्पेशली जो पावर इंडस्ट्रीज हैं, पावर सेक्टर जो है, जहाँ पे हम इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। तो इंडिया में भी जितनी भी हम पावर एनर्जी प्रोड्यूस करते हैं उसमें से मोस्टली जो एनर्जी आती है वो कोल, जो कि आपके थर्मल पावर प्लांट्स हैं वहाँ पे हम कोल को बर्न करते हैं और कोल को बर्न करके क्या प्रोड्यूस होता है, कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होती है। अब यहाँ पे देखो एक खतरनाक साइकिल पे हम फंसते जा रहे हैं, क्योंकि होगा क्या कि अगर हम कोल बर्न करते हैं उससे हमारी एनर्जी की रिक्वायरमेंट्स पूरी होती है, उससे हमको इलेक्ट्रिसिटी मिलती है, करेक्ट। अगर हमको ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी चाहिए तो उसके लिए ज़्यादा कोल बर्न करना पड़ेगा, ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होगी। अब क्या हो रहा है, ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होने की वजह से गर्मी ज़्यादा हो रही है। गर्मी ज़्यादा हो रही है तो ऑब्वियसली गर्मियों के टाइम पे आपको जो पावर है, इलेक्ट्रिसिटी जो है जो वो ज़्यादा रिक्वायर्ड होगी, क्योंकि वहाँ पे उस समय आपको क्या करना पड़ेगा, एसी, जो आपके रेफ्रिजरेटर या फिर जो फैंस वगैरह हैं वो ज़्यादा यूज़ करने पड़ते हैं। अब ज़्यादा यूज़ करने पड़ते हैं तो उसके लिए ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई करनी पड़ेगी और उसके लिए अगेन ज़्यादा कोल बर्न करना पड़ेगा। तो एक खतरनाक साइकिल में हम फंसते जा रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा कोल बर्न करने की वजह से क्या हो रहा है, कहाँ ये प्रोड्यूस हो रही है, ये कोल बर्न करने की वजह से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। अब ज़्यादा कोल बर्न करेंगे तो उससे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी, लेकिन Global warming ज़्यादा होगी, उससे गर्मी ज़्यादा होगी, तो हम हमारा जो कंजम्पशन होगा, जो इलेक्ट्रिसिटी हम यूज़ करेंगे वो भी ज़्यादा यूज़ करेंगे, वो हम ज़्यादा यूज़ करेंगे तो उससे क्या हो रहा है कि उसके लिए सप्लाई भी तो ज़्यादा चाहिए, तो ज़्यादा कोल बर्न करना पड़ेगा, फिर और ज़्यादा गर्मी होगी। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक खतरनाक हम साइकिल में फंसते जा रहे हैं। इसीलिए माना जा रहा है कि शायद हो सकता है कि Global warming से बचना that is almost close to impossible. इसीलिए हर तरीके के मेजर्स हमको लेने पड़ेंगे। टेक्नोलॉजिकल मेजर्स यानी कि उन सारी चीज़ों पे हम रोक लगा पाएँ, मीन्स कुछ तरीके ढूंढें कि जिससे ये सारी गैसेस एटमॉस्फेयर में निकलने से बच सकें। और स्पेशली अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड को, बाकी गैसेस मैंने आपको बताया कि 50% से ज़्यादा रोल तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड का ही है, तो कार्बन डाइऑक्साइड पे हम ज़्यादा फोकस कर सकते हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड हम बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस करते हैं। ये कहाँ से प्रोड्यूस होती है, हम रेस्पिरेशन होता है तो रेस्पिरेशन तो खैर हम रोक नहीं सकते हैं, लेकिन जो आपका मेनली जो कोल पेट्रोलियम प्रोडक्ट आप जो बर्न करते हो, जो आप व्हीकल्स यूज़ करते हो, जो आप इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करते हो, कहाँ से आ रही है, थर्मल पावर प्लांट से, जहाँ पे कोल बर्न हो रहा है। तो अगर हम कोई ऑल्टरनेट तरीके ढूंढ पाएँ, ऑल्टरनेट तरीके ढूंढ पाएँ, ऑल्टरनेट सोर्सेज ऑफ एनर्जी को ढूंढ पाएँ, तो उससे हमको ये फ़ायदा होगा कि जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका एमिशन हम कम कर सकते हैं। ऑल्टरनेट तरीके कौन-कौन से, जैसे सोलर एनर्जी, सोलर इलेक्ट्रिसिटी हम यूज़ कर सकते हैं, सोलर एनर्जी को यूज़ कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी डेवलप करने के लिए। विंड एनर्जी हो गया, टाइडल एनर्जी हो गया, जियोथर्मल एनर्जी हो गया, इन एनर्जीज को हम यूज़ कर सकते हैं अनकन्वेंशनल सोर्सेज जो है एनर्जी के। तो हम ऑल्टरनेट सोर्स जो है, अल्टरनेटिव सोर्सेज जो है उनको यूज़ कर सकते हैं और उससे क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड कम हो सकता है। टेक्नोलॉजिकल मेजर्स में है। उसके अलावा जो हमारे जो फैक्ट्रीज वगैरह हैं वहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, वहाँ पर हम जो कार्बन डाइऑक्साइड एमिट हो रही है उसको हम आ, पहले ही कैप्चर कर लें, वहाँ पे फिल्टर्स यूज़ कर लें कि जो हार्मफुल गैसेज हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा कैप्चर कर पाएँ, तो ये भी हम कर सकते हैं। तो ये तो आपके टेक्नोलॉजिकल मेजर्स हो गए। उसके अलावा जो आपके व्हीकल्स जो हैं या फिर आपकी मशीनरीज जो हैं उनको ज़्यादा एफिशिएंट बनाए। ज़्यादा एफिशिएंट बनाने का मतलब क्या है कि जैसे कि आप देख रहे हो कि जो आपके व्हीकल्स भी जो हैं, कार्स हो गई, आपकी बाइक्स वगैरह जो हो गई, उनमें डे बाय डे जो उनके इंजन हैं उनमें इंप्रूवमेंट होते जा रहा है। तो आपने नाम भी सुना होगा जैसे B S four, B S five, B S six, ये क्या है, ये इंजन की क्वालिटीज़ को बताते हैं। तो जितना आपका अच्छा इंजन होगा गाड़ी का, वो फ्यूल को उतने एफिशिएंटली यूज़ करेगा, और जितना एफिशिएंटली वो फ्यूल को यूज़ करेगा तो कम से कम फ्यूल में एक तो ज़्यादा से ज़्यादा चल पाएगा, तो उसकी वजह से फ्यूल कंजम्पशन कम होगा, और फ्यूल कंजम्पशन कम होगा तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो कम एमिट होगी आपके एटमॉस्फेयर में। तो एक तो ये तरीका हो गया। तो ये सारे क्या है हमारे टेक्नोलॉजिकल मेजर्स हैं। अब आते हैं हम पॉलिसी मेजर्स पे। पॉलिसी कौन बनाता है? पॉलिसी बनाती है गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट कुछ इस तरीके की पॉलिसीज बनाए ताकि जो भी इंडस्ट्रीज है या फिर लोकल लेवल पे हम जो कार्बन एमिशन है, कार्बन डाइऑक्साइड जो एमिट करते हैं उसको कम से कम कर सके। जैसे कि जो वुड है उसको कम बर्न करें तो उसके लिए गवर्नमेंट काम करती भी है कि जो एलपीजी सिलेंडर्स हैं वो प्रोवाइड करती है लोगों को ताकि जो कोल वुड है उसका यूज़ हम कम करें, ठीक है। तो एलपीजी यूज़ करके ये क्या है, एक पॉलिसी मेजर है जो कि गवर्नमेंट की तरफ से हो सकता है। और क्या हो सकता है कि जो इंडस्ट्रीज़ हैं जो क्या करती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड एमिट करती हैं, तो उन पे टैक्सेस लगाए जाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा टैक्सेस से जो पैसा कलेक्ट हो उसको हम कार्बन एमिशन से यानी कि जो Green House effect है उससे निपटने में हेल्प वो कर सकें। जैसे कि हम प्लांटेशन कर सकते हैं, तो आपको पता है प्लांटेशन से क्या होता है, प्लांटेशन ज़्यादा से ज़्यादा होगा तो प्लांट्स क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो प्लांटेशन अगर ज़्यादा से ज़्यादा करना है तो उसके लिए ऑब्वियसली क्या चाहिए हमको, पैसे चाहिए। और वो पॉलिसी मेजर्स की हेल्प से यानी कि जो इंडस्ट्रीज कार्बन डाइऑक्साइड एमिट कर रहे हैं उन पर टैक्सेस लगाए जाएं, उससे क्या जो भी पैसा हम कलेक्ट करते हैं उसको इन चीज़ों में मीन्स जो कि Global warming है उससे फाइट करने में लगाया जाए, या फिर जैसे कि अल्टरनेट सोर्सेज ऑफ एनर्जी है उन पे हम उस पर उसको इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये तो हो गए आपके पॉलिसी मेजर्स। और थर्ड आता है हमारे पास सोशल मेजर्स। तो सोशल मेजर्स क्या होते हैं? सोशल मेजर्स यानी कि सोसाइटी को भी इसमें रोल प्ले करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया ये काफ़ी ज़्यादा बहुत ज़्यादा आगे निकल चुकी है Global warming, और इसको कंट्रोल करना now it is almost close to impossible, बहुत ज़्यादा मुश्किल हो चुका है। तो सबको यहाँ पे वर्क करना पड़ेगा। तो सोशल मेजर्स यानी कि सोसाइटी को भी अवेयर होना पड़ेगा। तो हमको क्या करना पड़ेगा उसके लिए, सोसाइटी को अवेयर करने के लिए डिफरेंट प्रोग्राम्स चलाने पड़ेंगे कि जैसे आप डिफरेंट वेज में, जैसे विलेजेस विलेजेस हो गए, अलग अलग गांवों में जाके आप लोगों को अवेयर करें, करेक्ट, कि Global warming किस वजह से होती है, इससे कैसे बचा जा सकता है। तो उससे क्या होगा, सोशल मेजर्स अगर हम यूज़ करें उसके अलावा जो इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है उसको हम, यानी कि पावर कंजम्पशन, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन कम करेंगे तो ऑब्वियसली जो कि इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी वो भी कम होगी, तो जो कोल वगैरह की जो कंजम्पशन है वो कम होगा, तो कार्बन डाइऑक्साइड ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगी, कम प्रोड्यूस होगी। तो सोशल मेजर्स की हेल्प से हम लोगों को ये सारी चीज़ें, इन सारी चीज़ों के बारे में अवेयर कर सकते हैं कि आप ये सब कम कीजिए, यानी कि कम से कम आप इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कीजिए, कि बेवजह आप यूज़ मत कीजिए, दिन के टाइम पे आप यूज़ मत कीजिए, यानी कि इसका हम ऑप्टिमम यूज़ कर सकें, इसका हम ऑप्टिमम यूज़ कर सकें। मतलब ऐसा नहीं है कि यूज़ नहीं करना है, रात को भी नहीं यूज़ करना है, दिन में भी यूज़ नहीं करना है, फिर उस इलेक्ट्रिसिटी का फ़ायदा ही क्या हुआ। यूज़ करना है बट उसको मिसयूज़ नहीं करना है, जब ज़रूरत है तभी हम उसको यूज़ करें, बिना ज़रूरत के हम उसको यूज़ ना करें। अगर दिन है तो दिन में आप विंडोज़ खोल दीजिए, बल्ब मत जलाइए, तो लाइट तो आ ही रही है, तो आपको तो लाइट से मतलब है। तो ऑप्टिमम यूज़ हम उस चीज़ का करें, मिसयूज़ ना करें। ऑप्टिमम यूज़ का मतलब बेस्ट यूज़, यूज़ भी करें लेकिन कम से कम यूज़ में आप उसका ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकें। तो ये सारे मेजर्स लेने पड़ेंगे तब जाके Global warming पे हम कुछ इम्पैक्ट डाल सकते हैं या फिर उसको किसी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। अदरवाइज Global warming को कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। सो आई होप कि आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं, कोई भी डाउट्स हैं, तो आप मुझे कमेंट्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम कहीं पर भी क्वेश्चंस पूछ सकते हैं। So this is all in this lecture.